कि दरसल विछले चुनाओं के अंदर अगर तीसरा पोण नहीं होता तो शायद बीजेटी का कि सीटे इतनी कम नहीं आती ही बलकि जादा आती हो साथ बराबरी कि तक करो कि आप यह कहने के कोशिश कर रहे हैं क्योंकि अगर आठ प्रक्षट जो बरता हुए दिखाई पाड़ आठ बीजेटी के खाते में जा रहा है तो इसका मतलब बहुत साब है कि बीजेपी के स्ट्रेटेजिस्त ने यह सोच करके कि हम अपने बोट बनाये रखेंगे और हम से नाराज वोट कॉंग्रेस की और ना जा करके जोगी साब की पार्टी में चले जाएंगे और हम उससे अच्छा निकाल देंगे वह उल्टा जो एंटी कॉंग्रेस बीजेपी से नाराज वोट थे वो जोगी जी की पार्टी में और बाकी जगहों पे चले गये बीजेपी का इस तरह से उसमें नुक्सान हो गया कॉंग्रेस के जो वोट थे वह कॉंग्रेस को पढ़े और जो ए अब इस बार जो है ओर सिंप्लिफाइब ना हो जाए ओर सिंप्लिफाइब से मतलब केवल यह सोच करके कि हम संगठर से चनाव जीद लेंगे क्योंकि तो कि पांच साल लगबंग रिटाइड इनिंग स्केल नहीं है रमन सिंग कहीं पर भी पोर्फेंट में नहीं है आपने कोई खबर नहीं सुनी को इनके बारे में सुना नहीं ना तो बीजेपी ने उनको प्रजेक्ट किया ना उनका आल्टरनेटिब दिया रार्स्तान की केस में जैसे वहां पर तो गरियन सिंग शेकावत को या बाकी लोग को बीजेपी ने कोशिश की बरी पूरी के इंदरी ने की वो प्रोजेक्ट हो जाए हादा की नहीं हो पा रहे है वहां पर अभी भी भी रानी साहिब अनली एक पॉलिटिकल जिसे कह सकते हैं कि जो अ शेहता या जो भी उतके साथ में है वो ले रहे है तो यह कहीं जब धाल दिमांद लगाने वाली समस्याती पिछली बात जब और से कम दिमांद लगाने वाली समस्या पर और सिंपलिफाइड ना हो जाए और कॉब्लिकेशन को साथ गस्मनों छे प्रक्षाट वोट बिला और 2018 में ही बीजेपी का वोट डॉट किया है 2013 के तुलना में वो है आठ गस्मनों 06 यानि लगभग उतिने ही वोट खिसक के उदर चले गए तो जो आपने कहा ना ज्यादा दिमाग लगा दिया बीजेपी के स्टेजिस ने इसक अश्टोश अगर आप जो बीजेपी ने इलक्षन जीते आप अगर उनके वोट शेयर पे निखा डालेंगे तो आप आश्याचे की तरह जाएंगे कि कॉंग्रेस कितनी ज्यादा क्लोस थी बीजेपी के गैप कभी भी 36 गर में वोट शेयर का ज्यादा नहीं रहा है बहुत विदान सभाचिनाओं में और टाच अनगो की तरह से ही बीजेपी ने रिका ले थे गोच रहा है वैसे सेंट्रल चटिस गर सबसे बड़ा है साउथ वाला साउथ में बीजेपी ने तीन इलक्षन लगाता स्वीप किया पिछली बार और जैसा कि आपने बोला था कि सब्सक्राइब हुए थे तो वो एक वैक्यूम लीडर्शिप का ऐसा आया जिसको बीजेपी ने पंदरा साल तक उसका लीडर्शिप का उनको मिला लेकिन पिछले चुनाव में वो भी परटा खाया था अब देखना है यहां पर यह है कि जो जो आप इशारा कर रहे है कि क् स्ट्रेटिजी पिछली बार से ओर सिंप्लिफाई होती है कि यह वापस अपना बेस क्याप्चर करते हैं क्योंकि कॉंग्रिस का वोट कभी भी चालीज वीड़ी से बीचे बेस वोट चतिसगार में नहीं रहा है इतना वोट उसका हमेशा रहा है जो चतिसगार मदर परदे लेकिन विदान सब्दाब में चालीज से बीचे कॉंग्रिस का वोट कभी नहीं वैसे मैं नहीं बाता हूँ वेरा बेस चालीज परसेंट का है कॉंग्रिस के लिए बिल्कुल अब क्या इसके अधार में लोकसभा का कोई नुमान लगा सकते हैं या एक सवाल होगी क्या आने वाले समय में यह जो आपना वोट परसेंटिज बताया है या जो सीट का प्रजेक्शिम क्या क्या कि इसमें कुछ बदला हो सकता है अगर माल लीजिए कि बार्तिय पत्क अमीदवार रमन सिंग्या कोई भी जो है तो हमें देखना होगा कि बाई पोलारिटी की डेस में बगेल साहब वर्सेस डाट फेस किस तरीके के आख़े लोग देखते हैं नंबर एक चीजिए नंबर दो कॉंगर्स के लिहाज से सिटिंग एमलेस कितने रिपीट होते और तीसरी चीज प्रधान मंत्री का कैंपेज ये बात हम लोग कई बार बाचीट कर चुके हैं जिसको इंपेक्ट पड़ता है लेकिन मेरा माना यह है कि लोगसमा चुनाओं जब हमारे पास में च्छे महीने आठ महीने रह गए हो और विधान समाओं तो प्रहान मंत्री ज आरे हुए चुनाओं में भी इतनी महनत इसलिए करते हैं क्योंकि उनको मालूब है कि जब वोट नहीं देने वाला इंसान भी गिल्ट लेके घर जाता है कि हम वीजेपी को तो वोट अभी नहीं दे रहे हैं लेकिन हम देंगे तो एक हारा हुआ करनाटक का चुनाओं भी व तो मानिये जैसे 46-47 परसेंट करते हैं तो प्रधार मंत्री की रेटिंग उससे 20 परसेंट और उपर हो जाती है या जो कॉंग्रेस के केंडरी निर्टत्पा उसकी रेटिंग 20 परसेंट भी ने दिखाई दे तो एक इस तरह मेजर स्प्लिट वोट है 20 परसेंट का जो बहु जादा घर कर गई है वोटरस में और नेताओं में कि जब कॉंग्रेस के या विपक्ष के देता कैंपेंग में जाते हैं तो आप अभी देखेंगे कि पूरे अभी से लेके 4-5 महिदे तक मैं गारंटी लेता हूं आश्टोष कि आप एक लाइन वगेल साब के मूँ से सब्सक्राइब के रूप में मोदी को चाहता है मैं उस बेस को नाराज नहीं करना चाहता केवाल इसलिए कि मुझे अपने पार्टी के के केंदरी नितत्तों को गवाई देनी पड़े पहले मैं जीतूँगा वो मेरे लिए ज्यादा महिद्वोड है उसकी लाई और इसमें गलत नहीं यह कुछ भी यह दिरसल प्राक्टिकालिटी को दिखाता है कि यह लडाई भूपेश बगेल की लडाई है यह राहूल गार्दी की लडाई नहीं है बहतर होगा कि जितना केंदरी नितत्तों इस लडाई से पीछे रहे हमने सबसे बड़ा उधारन उसका हिमाचल प्रदेश में देख लिया तीन वीजिनल लीडर्स को आगे करके सेंट्रलाइज इलेक्शन को डी सेंट्रलाइज करके कॉंग्रेस ने चुनाओ जीती लिया माचल प्रदेश का और केंद्री नितत्तों ने सबसे बड़ी भूबी का उसमें यही रिवाई आश्टोष की कें अब होना बाकी है लेकिन एक प्रिलिम्नरी डेटा आपके सामने मौजूद है और यह दिखा रहा कि चत्रिस गल में आज की तारीव वकर चुना होता तो वहां कॉंग्रेस की सरकार दुबारा वापस आती है इक बात जाते हैं आश्टोष क्योंकि अभी कई प्रेकर्स लगातार आएंगे कई बार होता है लोग के आपने समय यह का सर्वेज का काम छे वहींदे बाद क्या होगा यह बताना नहीं है हम आज बीपी ना पने हैं आज बुखार ना पने हैं आज की रीडिंग दे सकते हैं तो अब यह ब्लकुल इसले आपने दर्सकुन करके आज की तारीव अगर चुना होता तो शायद यह आकड़ होते हैं लेकिन तीन महिने के बाद क्या होगा वाकई जब वोट पड़ेगा सत्य हिंदी का एप डाउलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर कि अँब खर पंदे करक opportunities के एप गुमूदद सिमनें अप्ले वाई